मध्य प्रदेश के किसानों की अपनी सरकार अब शिवराज सरकार जिसने एक बार फिर दिया है किसानों को उनका वाज़िभक उनका अधिकार शूनिय प्रतिशत ब्याच दर पर किसानों को खेती एवं कृशी कारियों के लिए रिण की सुविधा इस वर्ष भी साथ ही रभी एवं खरीफ फसलों के बीमा का लाग भी प्रारंब प्रदेश के 15 लाख किसानों को अब मिला है फसल बीमा की लगभग 3,000 करोड की राशी का भुकतान सीधा उनके बैंक खाते में पिछली कांग्रेस की सरकार में 2018 के खरीफ की फसल का और रवी की फसल का फसल बीमा योजना की अंतरगत जो प्रीमियम जमा करना था वो प्रीमियम जमा नहीं किया और इसलिए फसल बीमा योजना का लाफ किसानों को नहीं मिला लाफ से बंचित किया था पिछली सरकार में हमने आते ये फैसला किया कि फसल बीमा योजना का लाख बिलना, ये किसान का अधिकार है, हक है, मिलना ही चाहिए, ये अधिकार हम उनको देंगे, और इसलिए तत्काल हमने प्रीमियम जमा कर दिया कोरोना संकट की इस घड़ी में हर किसान के साथ खड़ी, शिवराज सरकार, मध्यप्रदेश सरकार की पहली प्रतमिक्ता, खुशाल किसान, खुशाल प्रदेश, और हाँ, एक खास बाद, कोरोना से डरे नहीं, सिर्फ सामधानी रखे